दित कारवाई क्यों नहीं की क्योंकि यह नोटिस तत्यों के आधार के उपर है जिसमें जो पॉलिसी मैंने आपको बताई उसको सीधे सीधे तरीके से ध्वस्त किया गया है तो मैं सिर्व यह कहना चाहूंगा एक साइस पॉलिसी तो एक कहती है कि मैनुफैक्चर डिस्टिब्यूटर एंड रिटेलर एक नहीं होना चाहिए परन्तु यहां यह मित्या भ्रम और जूट के मैनुफैक्चरर भी यहीं है डिस्टिब्यूटर भी यहीं है और रिटेलर भी वहीं है और उसके बाद पूरी न पिरलजता के साथ जनता के सामने आकर यह दावा करने वाले कि सबसे बड़े इमांदार वो हैं इस असत्य के पर्पिट्रेटर भी वही हैं। अब मैं अनुरूत करूँगा हमारे दिल्ली के सांसत प्रवेश साहिप सिंग वर्माजी से कि वो आगे का विशाय आपके समक्ष रखेंगे। सी से पहले बनाई गई थी दिल्ली सरकार द्वारा और उनको अपने रिकमेंडेशन देने के लिए कहा था। छूट दे दी कि एक पेटी के बदले में एक पेटी फ्री दीजे पूरे दिल्ली में नहीं पूरे देश में ये परचार था कि दिल्ली में एक पेटी के साथ में एक पेटी फ्री मिल रही है और दिल्ली से भार से लोग आकर दिल्ली से खरीद रहे थे तो उस चीज़ का परचार यह according to committee report यह नहीं कर सकते थे एक इनों ने जो committee की recommendation थी कि whole sale operation under one government entity इस बात को note कीजेगा बहुत है इंपोर्टेंट है कि whole sale operation under one government entity the model to be followed should be similar to the one as followed in the state of Karnataka where KSBCL Karnataka State Beverage Corporation Limited तो Karnataka में जो वहाँ पर model चल रहा था कि जो whole sale है whole sale का जो काम है वो सरकार को ही करना चाहिए जो हम बार-बार एक आरोप लगाते हैं जिसका आम आदमी पार्टी अभी तक कोई जवाब नहीं दे पाई ना उनके पास में जवाब है कि जो L1 का commission इनोंने L1 मतलब है wholesaler L1 का commission इनोंने 2% से 12% क्यों किया इसका कभी ये लोग जवाब नहीं देते हैं तो committee ने कहा कि जैसे करनाटक में होता है कि वहाँ पर सरकार ही wholesale का काम करती है तो यहाँ पर भी सरकार wholesale का काम करें ताकि हम उसको control कर सकें और सरकार को मुनाफ़ा आए फिर यह committee की report में कहा कि non-confirming areas जैसे की गाउं है जैसे की colonies हैं जहाँ पर कोई commercial market नहीं है जहाँ पर कोई DDA की कोई MCD की market नहीं है वहाँ पर नहीं खुल सकती दुकाने मगर इन्होंने जब auction किया जोन्स का तो इन्होंने non-confirming area को भी बेच दिया उसके बाद में committee कहती है कि only individual can apply for license यानि कि इनका target था कि 800 दुकान खोलेंगे तो 800 लोगों को एक एक दुकान एक एक आदमी को देंगे कभी committee नहीं कहा कि आप पुरा cartel बना कर एक एक आदमी को 100 दुकान दे दीजिए एक एक आदमी को दो दो जोन दे दीजिए कभी committee नहीं कहा उसके बाद में committee ने जो भी सुधार शिजी ने जिसका जिक्र किया no manufacturer or wholesale license holder is allowed to bid for जोनलाइस कि जो wholesaler होगा वो manufacturer नहीं हो सकता जो manufacturer होगा वो retailer नहीं हो सकता जो retailer होगा वो manufacturer नहीं हो सकता मगर दो कंपनियों की मैं हापर अपना जिक्र करना चाहता हूँ एक है महादेव वो तीनों ही है जो की मेसिस चड़ा चलाते हैं उसके बाद में एक है बड़ी पंजाब तो दो कंपनिया ऐसी हैं जो तीनों का काम करती है यह शराब बनाती भी है इनके पास में L1 का लाइसंस भी है और इनके पास में दिल्ली में जोन्स भी है फिर एक है महादेव, एक है बड़ी पंजाब फिर इसमें एक important point है कि if the applicant does not accept the license after winning the bid within the stipulated time frame EMD amount shall stand forfeited जो इन्होंने 144 करोड रुपर वापस कर दिया लोगों का ये बोलके कि covid चल रहा था, किसी छोटे वेपारियों का एक रुपर नहीं वापस किया मगर 144 करोड रुपर शराब माफ़ी का माफ़ कर दिया, जो policy कहती है कि किसी को भी माफ नहीं किया जाना चाहिए तो मैं इनसे सवाल पूछता हूँ कि आपने ये पैसा क्यों वापस किया जी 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 ये सारा पैसा जो कंपनिया जिन्होंने बिट की थी और जिनको बिट में जोन मिल गए थे जब वो नीचे से जाकर नहीं लेके आए तो उनको पैसा वापस कर दिया गया देश में दिल्ली में एक ऐसा ही राज्य है दिल्ली जहां पर शराब मंत्री भी वही है जो शिक्षा मंत्री है तो एक तरफ एक शिक्षा की बात करते हैं और दूसरी तरफ ये बच्चों की उमर को घटा देते हैं उनको छूट देते हैं कॉलेज के बच्चों को कि आप जाके शराब पीजिए हम बहुत अजीब सी बात है कि शिक्षा मंत्री है और हम इनसे केमिस्ट्री का सवाल पूछते हैं और ये हिस्ट्री का जवाब देते हैं क्योंकि ये केमिस्ट्री का सवाल इसलिए नहीं उसका जवाब दे सकते हैं क्योंकि 60% दिल्ली सरकार के स्कूल में साइंस नहीं पढ़ाई जाती है इसलिए शिक्षा मंत्री से जब भी पूछो कि 2% से 12% क्यों किया तो वो जवाब देते हैं कि हमारे घर में आज अपना डॉक को बच्चा हो गया है कुत्ते को बच्चा प्रादा हो गया हम उनसे जो है सवाल पूछते हैं कि आपने क्रेडिट नोट 18 करोड रुपे का एक एक तो जो 2% से 12% की कमिशन कैसे ट्रांसफर होती थी कि क्रेडिट नोट ये देते थे आप सभी कभी दुकान पर जाते होंगे कोई जूता खरीतते होंगे आपको जूता पसंद नहीं आता होगा तो जब आप उसको वापस कराने जाते तो आपको क्रेडिट नोट दे देते हैं कि ये एक साल तक वैलिड रहेगा इसके बदले में कभी भी जूता ले लेना या कभी भी उतने अमांट का कोई भी चीज ले लेना तो ये रिटेलर्स को जो L1 होते थे वो सारे रिटेलर्स को क्रेडिट नोट इशू करते थे और क्रेडिट नोट के बदले में उनसे कैश लेकर वो आमादमी पार्टी को ट्रांसफर किया करते थे तो ये इनका सारा अपना मॉडर्स ओपरेंडी था ना ये क्रेडिट नोट का जवाब दे सकते हैं और ना ये दो परसंट से बारा परसंट का जवाब देते हैं ये सीधा पहुंच जाते हैं कि केश्रिवाल तो बदान मंतरी के उम्मीदवार हैं तो एक कोई गाव में अपना हड़ी सा पहलवान था तो एक हमारे देश में गामा पहलवान हुए बहुत जो है उनको रुस्त में हिंद भी बोलते थे तो एक हड़ी सा पहलवान था रागव चड़ा जैसा तो वो बार-बार जो है चुनोती देता था कि गामा पहलवान को मेरे सामने लाओ मैं उसको हरा दूँगा तो ना गामा पहलवान ने उससे लड़ना था और जब अगर कभी वो आभी जाता तो उसका हड़ी पहलवान का क्या होता तो वो भाग जाता तो ऐसे ये खुदी चार लोग कहीं पर भी जाके चैनल पर या किसी दूसरे राजे में जाकर खुदी एक दूसरे की पीट जो है थप थपा रहे हैं मैं आपको भूती इंट्रस्टिंग फिगर एक जो है बताने वाला हूं और जवाब इनकी आमानमी पार्टी की पीजी में जायें तो ज़रूर उनसे ये वाला सवाल पोछें इसका भी जवाब उनके पास नहीं होगा कि आपने मनी सिसोदिया को बार-बार ये कहते सुना होगा कि हमारी दुकाने ज़्यादा नहीं खुली इसलिए जो हमारा रेविन्यू है वो कम आया अब आप यह जो मैं आपको फिगर दे रहा हूँ इसके बारे में ज़रा सुन लीजे कि 2020 और 2021 में अगर मैं 19 और 20 की बात करूँ तो दिल्ली में 10,000 करोड की शराब विकी 2019 और 2020 में 2020 और 2021 में दिल्ली में 7,860 करोड की शराब विकी और जब यह पॉलिसी आई तो केवल 7 महिने के अंदर में जो दिल्ली में शराब विकी है वो amount है 10,000 करोड रुपया तो जो पुरानी policy में एक साल में 10,000 7,800 करोड की शराब एक साल में बिक्ती थी इन्होंने 7 महीने में 10,000 करोड की शराब बिक्की है दिल्ली में 7 महीने में तो ये ये बात को नहीं कह सकते कि हमारी दुकाने कम खुली है इसलिए हमारी शराब जो है कम बिक्की है इनकी शराब डेड़ गुना ज़्यादा बिक्की है और एक साइस की डूटी इन्होंने कर दी 1% अब मैं आपको एक साइस के उपर में भी आपको उनसे सवाल पुछना चाहिए कि 19,20 में आपको एक साइस ड्यूटी 4,200 करोड रुपया सरकार को मिली 20,21 में एक साइस आपको 3,300 करोड रुपया मिला मगर जब आप नई पॉलिसी लेके आए तो केवल 158 करोड रुपया एक साइस मिला एक साइस 158 करोड रुपया यानि कि एक साइस में भी लॉस है और आपके रेविन्यू में भी लॉस है तो मैं मनी सिसोदिय जी से पूछना चाहता हूँ कि आप इस बात का जवाब दें कि आपकी सरकार को एक साइस में 3000 करोड का लॉस हुआ है और आपके रेविन्यू में 3500 करोड का लॉस हुआ है यह सरकारी लॉस है, यह आपको हुआ है या नहीं हुआ है, इस बात का जवाब दे दे, यह तो सारे डाटा होंगे, एक्साइज के पास में, एक्साइज विभाग के पास में, आपके पास में, तो सरकार को पिछले साल की तुलना से, एक्साइज में कितना लॉस हुआ है, और आपको revenue में कितना loss हुआ है इस बात का मनी सिसोधिया उत्तर देदें कि आपको 3500 करोड रुपे